जय हिंद साथियों, SV CURIOUS में आप सभी का स्वागत है। आइए बात करते हैं उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती के बारे में syllabus की जानकारी आज हम आपको देने वाले हैं। syllabus के अंतर्गत आज इस सेशन में हम आपको Reasoning से आने वाले प्रश्नों के बारे में बात कर रहे हैं कि किस अध्याय से, किस सेक्शन से कितने प्रश्न आ रहे हैं। आइए उसके बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये जो इस लाइन का है, ये 28 जनवरी 2019 का पेपर का डिटेल है और ये 27 जनवरी 2019 के पेपर का डिटेल है, किस किस सेक्शन से कितने प्रश्न आए हुए हैं, और ये 25 अक्टूबर 2018 का है। ऐसे इस उस कॉलम में भी उसी प्रकार से है। तो आइए देखते हैं। देखिए, शब्द क्रम में से आया था 2019 में 28 जनवरी को दो प्रश्न और 27 तारीख को भी दो प्रश्न, जबकि 25 अक्टूबर 2018 को कोई प्रश्न नहीं आया था शब्द क्रम में से, जो ए से जेड लेकर जेड तक के लेटर्स का इधर से उधर करके प्रश्न बनते हैं Reasoning में। शब्द रचना ऐसे है, ठीक है। शब्द रचना में आपका आया था, देखिए 28 तारीख का, 28 जनवरी 2019 को एक प्रश्न, 27 को एक प्रश्न, और इसमें से नहीं आया, इसमें अट्ठारह, 2018 वाले में नहीं आया था। वर्गीकरण का, वर्गीकरण का देखेंगे तो आप पाएंगे कि 2019 के दोनों पेपर में आपके दो दो प्रश्न आए थे, जबकि 2018 वाले में तीन प्रश्न आए थे। वर्णमाला परीक्षण, वर्णमाला परीक्षण के बारे में जानकारी दें तो देखिए आप जैसा कि देख पा रहे हैं, आपका 2019 के दोनों पेपर में से कोई प्रश्न नहीं आया था, जबकि 2018 में दो प्रश्न आए थे। रक्त संबंध, रक्त संबंध के बारे में जान बताएं तो देखिए कि तीन तीन प्रश्न 2019 के दोनों पेपर में आए थे और 2018 के पेपर में आए थे दो प्रश्न। कैलेंडर, कैलेंडर का देखिए बिल्कुल जो है आ, कम प्रश्न आते हैं हमेशा से, तो एक प्रश्न, एक एक प्रश्न आया 2019 के पेपर में दोनों, और 2018 के पेपर में दो प्रश्न आए। वेन आरेख, वेन आरेख का देखिए दो दो प्रश्न आए 2019 के दोनों पेपर्स में, और 2018 के पेपर में चार प्रश्न आए वेन आरेख से। रैंकिंग एवं क्रम परीक्षण, रैंकिंग एवं क्रम परीक्षण में आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि 2019 के दोनों पेपर में कोई प्रश्न आया, जब, जबकि 2018 के दोनों प्रश्न में दोनों, 2018 के पेपर में तीन प्रश्न आए। कोडिंग डिकोडिंग, कोडिंग डिकोडिंग से देखिए तीन तीन प्रश्न आए हैं दोनों पाली में, दोनों पेपर्स में 2019 के, और 2018 के प्रश्न पत्र में चार आए हैं। सादृश्यता, सादृश्यता या समरूपता जो होता है, इसमें देखिए छः प्रश्न आए हैं 2019 के 28 जनवरी वाले पेपर में और 27 जनवरी वाले पेपर में आए हैं सात प्रश्न, जबकि 2018 में आठ प्रश्न। काफ़ी मेजर जो है पोजीशन अपना बनाए हुए है सादृश्यता, ठीक है। इसमें समझ लीजिए कि बौद्धिक क्षमता का एक एकदम तात्कालिक बौद्धिक क्षमता का इसमें जानकारी चेक होती है एग्जामर के द्वारा। संख्या श्रृंखला के के बारे में बात करें तो देखिए चार चार प्रश्न आए हैं 2019 के दोनों पेपर्स में, जबकि सात प्रश्न आए हैं 2018 के। आंकड़ों की पर्याप्तता, आंकड़ों की पर्याप्तता की बात करें तो 2019 के दोनों पेपर्स में आए हैं, कोई प्रश्न नहीं, और 2018 वाले में एक प्रश्न आया है। आगे चलते हैं। अक्षर श्रृंखला, अक्षर श्रृंखला देखिए सात सात प्रश्न हैं 2019 के 28 जनवरी वाले पेपर में और 27 जनवरी वाले पेपर में सात प्रश्न हैं, जबकि 2018 में तीन प्रश्न है। दिशा और दूरी, दिशा और दूरी का देखिए, ये दिशा और दूरी का एक समझ लीजिए आपका ये एक तरह से गणितीय आकलन होता है, इसके बारे में गणितीय आपकी क्षमता दक्षता चेक करते हैं। चार चार प्रश्न आए हैं 2019 के पेपर्स में, दोनों पेपर में, और 2018 के पेपर में आया है दो प्रश्न। गणितीय संक्रियाएं, गणितीय संक्रियाएं देखिए एक एक प्रश्न आए हैं, बिल्कुल निम्न श्रेणी, निम्न स्तर से है, बिल्कुल कम मतलब इसका स्थान है उसमें, और 2018 में तो आया ही नहीं है। आकृत वर्गीकरण 2019 के दोनों पेपर्स में दो दो प्रश्न, जबकि 2018 के पेपर्स में छः, एक पे, एक पेपर हुआ था 2018 में, तो उसमें छः प्रश्न आए हैं। आकृत गणना गिनती होती है, सभी प्रश्न पत्र में जो है एक एक प्रश्न आए हुए हैं। आकृत को मोड़ना और काटना, इसमें से भी आपके एक एक प्रश्न आए हुए हैं। सन्निहित आकृतियाँ, सन्निहित आकृतियाँ में से 2019 के पेपर, दोनों पेपर में आपके एक एक प्रश्न आए हैं, जबकि 2018 में कोई प्रश्न नहीं आया है। आकृत श्रृंखला, आकृत श्रृंखला से बात करेंगे तो 2018, 2019 के दोनों पेपर्स में दो दो प्रश्न हैं, जबकि 2018 के पेपर्स में कोई प्रश्न उसमें से आकृत श्रृंखला से नहीं पूछा गया है। आकृत पैटर्न पूर्ति, उसमें से देखिए दो प्रश्न आए हैं 2019 के 28 जनवरी वाले पेपर में, 27 जनवरी वाले पेपर में 2019 के एक प्रश्न आया है, जबकि 2018 में कोई प्रश्न नहीं है। और दर्पण छवि आकृति, दर्पण छप आकृति उसमें देख से उसके आधार पर के पर जो है जैसे कि पी का उल्टा कै, कैसा चित्र बनेगा, एस का उल्टा कैसा बनेगा, उसके आधार पर प्रश्न देखिए 2019 में एक एक पूछे गए हैं, 2018 में पूछा गया है। कथन निष्कर्ष, ये देखिए बिल्कुल तार्किक क्षमता आपकी चेक होती की जाती है इसके द्वारा। तो कथन निष्कर्ष से दो दो प्रश्न आए हैं 2019 में, 2018 में कोई प्रश्न नहीं आया है। कथन तर्क, कथन तर्क की बात किया जाए तो एक एक प्रश्न आपके तीनों पेपर्स में आए हुए हैं। पासा पासा की बात किया जाए तो एक एक प्रश्न 2019 के दोनों पेपर में ती, तीन प्रश्न आए हैं 2018 में। अमूर्त विचारों व प्रतीकों के संबंध, तीन तीन प्रश्न 2019 के पेपर में आया है और 2018 में कोई प्रश्न नहीं आया है। तो इस प्रकार आप आकलन कर सकते हैं और इसको नोट कर लीजिए। इस प्रकार आप जानिए कि किस सेक्शन में से कितने प्रश्न पूछे गए हैं। आप बिल्कुल प्रैक्टिस सेट के आधार पे अपने आप को जांचिए कि हमारा स्तर क्या है और जिस सेक्शन में आपको कमजोरी नज़र आ रही है उसको ध्यान में रखिए, क्योंकि ये फॉर्म जो है आज कल कभी भी आ सकता है, ठीक है। फॉर्म भरने की डेट आ सकती है और आप बिल्कुल एकदम तैयारी बनाए रखिए, किसी तरह के निराश होने की, किसी तरह से, से चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मोटिवेट रहिए और अपने अपने साथ वालों का अपना बिल्कुल मनोबल ऊंचा करके आप बिल्कुल तैयारी करते रहिए। और अगर आप देखेंगे तो अगर देखा जाए तो इंटर पास करने के बाद, ठीक है, ये सबसे आसान नौकरी है मिलना। इसके अलावा अगर आप एसएससी में जाएंगे या किसी और विभाग में जाएंगे तो कठिन है नौकरी मिलना, उसमें कंपटीशन ज़्यादा होता है। क्यों कंपटीशन ज़्यादा होता है? सबसे बड़ा कारण ये होता है कि उसमें वैकेंसीज कम रहती हैं, इसमें वैकेंसी मेजर रहती है। इस वजह से आ, इसमें आप बिल्कुल सेलेक्ट हो सकते हैं अगर आप मेहनत कर सकते हैं। और इसमें ये जान लीजिए कि प्रश्नों का स्तर वो रहता है कि आप हर सेक्शन का, चाहे वो जीएस हो, चाहे हिंदी हो, चाहे करंट हो या Reasoning मैथ कुछ भी हो, तो उसका समझ लीजिए बिल्कुल आधारभूत चीज़ें पूछी जाती हैं। ऐसा नहीं है कि बहुत क्लिष्ट पूछ लिया जाता है, बहुत कठिन पूछ लिया जाए, ऐसा नहीं होता है। आप मनोबल अपना ऊंचा रखिए और तैयारी करते रहिए, ठीक है दोस्तों। प्रैक्टिस सेट लगाते रहिए और अन्य सेक्शन का जैसे हिंदी का हो गया और जीएस का हो गया, हमने पहले के वीडियो जो है डाल रखे हैं, आप वहां से देख सकते हैं कि किस सेक्शन से कितने प्रश्न आए हुए हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप मोटिवेट रहिए और तैयारी करते रहिए। धन्यवाद।